Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
CM Yogi Adityanath ने गोरखपुर को दिया 1822 करोड़ रुपए का उपहार। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि गोरखपुर की तस्वीर बदल चुकी है, विकास की देन है ये। अपराध अराजकता माफिया के नाम से जाना जाने वाला गोरखपुर आज विकास की नई कहानी लिख रहा है। ये संभव हुआ है केंद्र में और प्रदेश में भाजपा की सरकार की वजह से। डबल इंजन की सरकार के साथ ही महापौर और जिला पंचायत अध्यक्ष भी भाजपा के हुए। इस वजह से विकास ने रफ्तार पकड़ी। गोरखपुर को 1822 करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात दी गई है। मुख्यमंत्री योगी ने रामायण मेले का किया शुभारंभ। मुख्यमंत्री योगी ने रविवार को सरयू तट स्थित रामकथा पार्क में इकतालीसवें रामायण मेले का शुभारंभ किया। इस मौके पर श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नृत्य गोपाल दास भी मौजूद रहे। ये मेला 30 नवंबर तक जारी रहेगा। इसके समापन समारोह के मुख्य अतिथि राज्यपाल आनंदीबेन पटेल होंगी। रामायण मेले में राम विवाह उत्सव का भी आयोजन किया जाएगा। इस बार रामायण मेला बेहद भव्य तरीके से आयोजित किया जा रहा है। उपचुनाव के चलते मंडी में 30 नवंबर से बंद हो जाएगी धान की खरीद। मैनपुरी के नवीन मंडी में उपचुनाव के चलते 30 नवंबर से धान की खरीद बंद हो जाएगी। इसके लिए जिला निर्वाचन अधिकारी के द्वारा आदेश जारी किया जा चुका है। इस आदेश से किसानों और आड़तियों की मुश्किलात बढ़ेंगी। लगभग 10 दिनों तक मंडी में व्यापार बंद रहेगा। ऐसे में किसानों को या तो रुकना होगा या फिर गैर मंडियों का रुख करना होगा। पर्यटकों को लुभाने के लिए Mahakumbh-2025 से तैयार होगा Ropeway, बनेंगे 3 स्टेशन। Mahakumbh-2025 में संगम दर्शन अलग हटकर हो सकेगा। इसके लिए केबल कार चलाई जाएगी। संगम पर Ropeway की महत्वाकांक्षी परियोजना को Mahakumbh से पहले पूरा किया जाना है। इसे पीपीपी मॉडल पर चलाने की योजना बनाई गई। Mahakumbh की परियोजनाओं में संगम पर Ropeway को CM Yogi Adityanath के ड्रीम प्रोजेक्ट के रूप में देखा जा रहा है। प्रयागराज आने वाले श्रद्धालु अब केबल कार से संगम अक्षयवट सरस्वती कूप के अलावा माघ मेला और कुंभ मेला का नजारा देख सकेंगे। medical college में शिफ्ट होगा जिला अस्पताल, स्टाफ में खुशी। शासन ने जिला अस्पताल की चल अचल संपत्ति सहित समस्त स्टाफ को medical college में हस्तांतरित करने का निर्णय लिया। इसको लेकर जिला अस्पताल स्टाफ में खुशी है। इससे जनपद वासियों को जल्द ही जिले में बेहतर चिकित्सकीय सुविधा मिलने लगेगी। प्रदेश सरकार एक जिला एक medical college के तहत जिले में medical college का निर्माण करवा रही है। इसका उद्देश्य जिले वासियों को जनपद में बेहतर चिकित्सकीय सुविधा मुहैया कराना है।
नए सत्र की पीएचडी प्रवेश प्रक्रिया शुरू, विभागों colleges से मांगा सीट्स का ब्यौरा। एक साल पीछे चल रहे पीएचडी के सत्र को पटरी पर लाने के लिए लखनऊ विश्वविद्यालय प्रशासन ने सत्र 2021-22 की पीएचडी प्रवेश प्रक्रिया आखिरी चरण में पहुँचने के साथ ही सत्र 2022-23 की प्रवेश प्रक्रिया को लेकर कवायद शुरू कर दी। रजिस्ट्रार संजय मेधावी ने विश्वविद्यालय के सभी विभाग के अध्यक्षों और कॉलेज प्राचार्यों को पत्र भेजकर विभाग व शिक्षकों के अनुसार खाली सीट्स का ब्यौरा मांगा है। उन्होंने कहा कि पीएचडी अध्यादेश के अनुसार सत्र 2022-23 की पीएचडी प्रवेश प्रक्रिया शुरू करने के लिए सत्र 2021-22 में विज्ञापित सीट्स को छोड़कर डीआरसी से संस्तुति कराकर 10 दिसंबर तक सीट्स की जानकारी भेजी जाए। निवेश के लिए विदेशों में रोड शो करेंगे मंत्री, अमेरिका ब्रिटेन जाएँगे योगी और केशव पकड़ेंगे पेरिस की फ्लाइट। फरवरी में आयोजित ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की सफलता और अधिकाधिक निवेश लाने के लिए प्रदेश सरकार के मंत्री 9 दिसंबर से विदेशों में रोड शो करेंगे। उनके साथ शासन के वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। 16 देशों में रोड शो का विस्तृत कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। गोरखपुर स्टेशन पर मेंटेनेंस के चलते बदले रूट से चलेंगी ट्रेन, कई गाड़ियों को किया डाइवर्ट। गोरखपुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर वॉशेबल एप्रेन की मरम्मत कार्य के चलते ब्लॉक लिया गया है। इसके चलते ट्रेन को निरस्त, शॉर्ट टर्मिनेट व डाइवर्ट किया गया। पूर्वोत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी पंकज कुमार सिंह ने बताया कि डिब्रूगढ़ से चलने वाली शून्य दो पांच छह नौ डिब्रूगढ़ नई दिल्ली विशेष गाड़ी 30 नवंबर से 15 दिसंबर तक परिवर्तित मार्ग छपरा, फेफना, इंदारा, मऊ, शाहगंज, अयोध्या कैंट, बाराबंकी के रास्ते चलाई जाएगी। आगरा में पुलिस कमिश्नर समेत तीस अधिकारी होंगे तैनात, फोर्स भी बढ़ जाएगी। योगी सरकार ने आगरा को कमिश्नरेट का तोहफा दिया, पुलिस आयुक्त सहित तीस अधिकारी तैनात किए जाएँगे, फोर्स भी बढ़ जाएगी। अधिकारियों के लिए आवास और कार्यालय की दिक्कत होगी, यहाँ पहले से आवासों की कमी है, कार्यालयों में व्यवस्थाएँ नहीं है। कमिश्नरेट बनने के बाद आगरा में एक पुलिस आयुक्त, एक अपर पुलिस आयुक्त, तीन पुलिस उपायुक्त, तीन अपर पुलिस उपायुक्त, बाईस सहायक पुलिस आयुक्त तैनात होंगे। वर्तमान में पचपन सौ से अधिक पुलिसकर्मी हैं। इनमें चार आईपीएस, पांच एएसपी, तेरह सीओ, पचासी निरीक्षक, पांच सौ साठ दरोगा हैं। होम्योपैथी विभाग में चल रही हेराफेरी, कार्रवाई के बजाय जाँच पर जाँच। uttar pradesh में होम्योपैथी विभाग में हेराफेरी का खेल चल रहा है। कहीं यात्रा बिल के नाम पर फर्जीवाड़ा हो रहा है तो कहीं रिश्वतखोरी के आरोप लग रहे हैं। इसके बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हो रही। विभागीय अधिकारी जाँच की दुहाई देकर फाइल्स को दबाए बैठे हैं। होम्योपैथिक विभाग में नियमों को ताक पर रखकर की गई नियुक्ति का मामला ठंडा नहीं हुआ था कि रिश्वतखोरी के आरोप लगने लगे। ये किसी एक अधिकारी पर नहीं बल्कि विभाग के अलग अलग जिलों से लगातार शिकायतें आ रही हैं।
एसएसपी एसपी होंगे जोन के प्रभारी, कहलाएंगे डीसीपी। पुलिस आयुक्त प्रणाली लागू होने के बाद जिला पुलिस में अन्य बदलाव के साथ ही एक अहम परिवर्तन पुलिस अफसरों के पदनाम में होगा। प्रयागराज पुलिस कमिश्नरेट को अलग अलग जोन में बांटा जाएगा, जिसमें हर जोन का प्रभारी एसएसपी एसपी रैंक का अफसर होगा, जिसे डीसीपी कहा जाएगा। डीसीपी को पुलिस उपायुक्त भी कहा जाएगा। ये डीसीपी ही जोन के प्रभारी होंगे। अब तक एडिशनल एसपी कहे जाने वाले अफसर एडीसीपी होंगे। इन्हें अपर पुलिस उपायुक्त का पदनाम दिया जाएगा। डिप्टी एसपी या सीओएसीपी यानी सहायक पुलिस उपायुक्त कहे जाएंगे। akhilesh yadav का रामपुर दौरा हुआ फाइनल। सपा अध्यक्ष पहली दिसंबर को आएंगे आजम खान के गढ़ रामपुर। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav 1 दिसंबर को संभल व रामपुर का दौरा करेंगे। पूर्वाह्न साढ़े ग्यारह बजे उनका हेलीकॉप्टर बहजोई थाना क्षेत्र के फरीदपुर खुशहाल के हेलीपैड स्थल पर उतरेगा। वहां से असमोली विधायक पिंकी यादव के आवास पर जाएंगे। पीसीएस एसोसिएशन अधिवेशन, कार्यकारिणी पर होगा फैसला, संवर्ग की समस्याओं पर विचार विमर्श। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में पीसीएस एसोसिएशन का अधिवेशन चल रहा है। इसमें संवर्ग की समस्याओं और उनके समाधान पर विचार विमर्श किया जा रहा है। कुछ ही समय में नई कार्यकारिणी का चयन होगा, जो अगले चुनाव तक एसोसिएशन का कामकाज संभालेगी। इस चुनाव को लेकर पीसीएस संवर्ग के अधिकारियों में भारी उत्साह देखने को मिल रहा है। मैनपुरी के मतदाताओं का मन टटोल रहा संघ, अनुषांगिक संगठन भी हुए सक्रिय। मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव की सरगर्मी हर रोज बढ़ती जा रही है। मंचों से सपा और भाजपा के नेता एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं। चुनावी शोर के बीच बगैर किसी शोरगुल के आरएसएस पर्दे के पीछे रहकर चुनावी माहौल भांपने के लिए मतदाताओं का मन टटोल रही है। घर घर जाकर करीब 1600 शाखा स्वयंसेवक चुनावी चर्चा कर रहे हैं। उपचुनाव में मुकाबला सपा और भाजपा के बीच है। दोनों ही दल सीट को जीतने के लिए जी जान लगाए हुए हैं। मतदाताओं को लुभाने के लिए दोनों दलों के नेता एक दूसरे पर हमला बोल रहे हैं। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद बोले, सपाई अगर रुपए दें तो ले लेना, वोट भाजपा को देना। मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव में प्रचार के लिए उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य मैनपुरी की किशनी विधानसभा में पहुंचे। यहां शमशेरगंज में उप मुख्यमंत्री ने akhilesh yadav पर जमकर हमला बोला। उन्होंने akhilesh yadav पर चुनाव में रुपए बांटने का आरोप लगाया। डिप्टी सीएम ने भाजपा प्रत्याशी रघुराज सिंह शाक्य को भारी बहुमत से जिताने की अपील की है। डिप्टी सीएम बोले, सपाई अगर रुपए दें तो ले लेना, लेकिन वोट भाजपा को देना। शादी के लिए भी मिलेगा लोन। भारत में शादियों में हर साल करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं। कई परिवार ऐसे होते हैं जो आसानी से शादी का बजट मैनेज कर लेते हैं, तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो शादी का खर्चा मैनेज नहीं कर पाते और उधार लेते हैं। हालांकि हम आपको बता दें कि आप शादी के लिए अगर पैसों का इंतजाम कर रहे हैं तो बैंक आपको पैसा दे सकता है। दरअसल बैंकों की ओर से लोगों को लोन मुहैया करवाया जाता है। अगर आपको शादी के लिए लोन चाहिए तो भी आप बैंक से शादी के लिए लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। बैंकों में कई तरह का लोन दिया जाता है, उन्हीं में से एक पर्सनल लोन भी शामिल है। इस पर्सनल लोन की कैटेगरी में वेडिंग लोन भी शामिल होता है। ताजनगरी के चमड़े के जूते को जीआई टैग मिलने की उम्मीद। देश में पैंसठ फीसदी और विदेशों में सत्ताईस फीसदी जूते की आपूर्ति करने वाला आगरा के चमड़े के जूतों को जल्द ही जीआई टैग मिलने की उम्मीद है। मुगल काल में 500 साल पहले यहीं से जूतों को बनाने का काम शुरू किया गया था। इसे जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिलाने की कवायद तेज हो गई। Agra footwear manufacturers and exporters chamber ने जिला उद्योग केंद्र की मदद से जीआई टैग पाने के लिए आवेदन किया। 22 नवंबर को दिल्ली में रजिस्ट्रार की बैठक में सकारात्मक संकेत मिले हैं। भारत नेपाल दोनों तरफ बन रही एकीकृत जांच चौकी 2004 में मिली थी मंजूरी। वर्ष 2004 में सोनौली में एकीकृत जांच चौकी बनाने की मंजूरी मिली थी। भारतीय क्षेत्र से होकर नेपाल जाने और आने वाले पर्यटकों एवं यात्रियों के लिए कस्टम और आव्रजन की सुविधा एक छत के नीचे मिलेगी। भारत नेपाल सीमा पर एकीकृत जांच चौकी बननी शुरू हो गई। भारत ही नहीं, नेपाल में भी एकीकृत जांच चौकी बननी शुरू हो गई है। इससे आने वाले दिनों में जहां समस्याएं दूर होंगी, वहीं सुविधाएं भी बढ़ेंगी। वाहनों की आवाजाही के दौरान जरूरी प्रक्रिया को पूरा करने के लिए इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। 2014 से 2022 के बीच कितनी बड़ी पीएम नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता, सीडीएससी ने जारी किए आंकड़े। सीडीएससी के जारी आंकड़ों के अनुसार साल 2009 में नरेंद्र मोदी देश में 2% और गुजरात में 17% लोकप्रिय थे। साल 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद मोदी की लोकप्रियता में इजाफा हुआ। इस साल नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता गुजरात में उनचास प्रतिशत तो देश में 35 प्रतिशत रही। वहीं साल 2019 में इसमें और भी बढ़ोतरी हुई। देश में सैंतालीस प्रतिशत और गुजरात में अड़सठ प्रतिशत तक पहुंच गई। हालांकि साल 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली। यह गिरावट देश ही नहीं गुजरात में भी हुई। इस साल मोदी की लोकप्रियता देश में चौवालीस प्रतिशत और उनके गृह राज्य गुजरात में तिरपन प्रतिशत है। अयोध्या गोरखपुर के बाद अब इस जिले की बारी। सीएम योगी आज देंगे चार सौ सतासी दशमलव छह सात करोड़ की सौगात। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को अयोध्या और गोरखपुर की करोड़ों की सौगात दी। अब बारी है आगरा की। आपको बता दें कि आगरा में आज सोमवार सीएम योगी आएंगे। उनके आगमन को लेकर प्रशासन तैयारियों में जुटा हुआ है। वे यहां तारघर मैदान में आयोजित प्रबुद्ध जन कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। मुख्यमंत्री चार सौ सतासी दशमलव छह सात करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे।
बस परमिट आवेदन पर तेरह दिसंबर को फैसला। राज्य परिवहन प्राधिकरण की 29 नवंबर को होने वाली बैठक टल गई। अब ये बैठक 13 दिसंबर को परिवहन आयुक्त मुख्यालय पर बुलाई गई है। अपर परिवहन आयुक्त वीके सोनकिया ने बताया कि प्राइवेट बस परमिट के लिए अब 6 दिसंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। ऐसे में परमिट आवेदन पर 13 दिसंबर को एसटीए की बैठक में फैसला लिया जाएगा। आजम खान के शहर में चुनाव प्रचार को धार देंगे CM Yogi और अखिलेश। रामपुर शहर विधानसभा सीट के लिए 5 दिसंबर को होने जा रहे उपचुनाव का सियासी ताप ऊपर चढ़ता जा रहा है। अपने अपने प्रत्याशियों की जीत को सुनिश्चित करने को चुनाव प्रचार को और धार देने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और नेता प्रतिपक्ष और सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav भी रामपुर आएंगे। दोनों के आगमन का कार्यक्रम स्थानीय प्रशासन तक पहुंच गया है। अयोध्या को करोड़ों की सौगात, बिजली के बहाने CM Yogi का सपा पर हमला। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को अयोध्या को करोड़ों की सौगात दी। उन्होंने यहां करोड़ों की लागत की 46 परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करने के बाद राजकीय इंटर कॉलेज में प्रबुद्ध सम्मेलन को संबोधित करते हुए सपा की पिछली सरकार पर हमला बोला। CM Yogi ने कहा कि 2017 से पहले बिजली आती नहीं थी, अब स्थिति यह है कि बिजली जाती नहीं है। कहा कि अयोध्या में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में श्री राम जन्मभूमि पर विराजमान रामलला का भव्य मंदिर का निर्माण तेजी से हो रहा है।
सात हजार के इंजेक्शन का काम करेगी साठ रुपए की गोली। रजोनिवृत्ति के बाद महिलाओं के शरीर में विटामिन डी और कैल्शियम की कमी हो जाती है। अगर वे ऑस्टियोपोरोसिस के मरीज हैं तो उनकी हड्डियां चाक की तरह नाजुक हो सकती हैं, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं। ऐसे लोगों को मल्टीपल फ्रैक्चर होने का खतरा ज्यादा रहता है। ऐसी स्थिति में हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए रोज एक विशेष इंजेक्शन लगाना होता है। हर माह करीब सात हजार रुपए का खर्चा आता है, यानी रोज करीब दो सौ तैंतीस रुपए। शोध में पता चला कि इस विशेष इंजेक्शन में जो ड्रग होता है उसे गोली के रूप में भी लिया जा सकता है। इस गोली को रोज लेना होता है, जिसकी कीमत सिर्फ दो रुपए होती है। यूपी में अगले दो दिनों में और भी बढ़ेगी ठंड। यूपी समेत पूरे उत्तर भारत में बीते कुछ दिनों से तापमान में गिरावट दर्ज की गई। इस वजह से ठंड भी बढ़ने लगी है। वहीं कल राज्य में मौसम सामान्य रहा, जबकि विभाग ने बताया कि रविवार से तापमान में और भी गिरावट आई। हालांकि अगले दो दिनों तक कई जगहों पर तेज हवा रहेगी। इस वजह से ठंड और भी ज्यादा बढ़ने की संभावना है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।